अरे एक कहानी बहुत पहले पड़ी थी आप लोगों ने भी पड़ी होगा आप तो भी याद होगा अगर पड़ी होगी तो ग्यान में होगा कि एक राजा कि दासी ने उसको पात्र में जल्ला कर दिया और पात्र में जल्ला कर दिया तो पात्र की जो किनोर थी न राजा को देते समय वो किनोर उसके हाथ में गड़ गई और उंगली कट गई राजा को पुरुदाया, दासी को मृत्युदंड दिया जाए, और मैं अभी मेरे बेटे की सगाई करने जा रहा हूँ, आने के बाद इसको मृत्युदंड दूँरा, आने के बाद इसको मार दूँरा, ठीक है, दासी की आँख में अश्चुरूत रही, रो रही वे उसने महमन्त्री से कहा मंत्री जी मेने कोई दोष नहीं करा राजा ने हात में कलस ज्यला ईंगली कट गई अब उसमें मेरा क्या दोष है आप बता इये महमन्त्री जींट का तो कुई दोष है upp a कोई दोष तो दोष राजा का है ना महमंतरी इन का राजा का भी दोष नहीं है दोस तो पात्र का है जिसमें इतनी किनोर की राजवान में पात्र होना ही नहीं जिसमें इतनी किनोर है जिसमें इतनी किनोर है जिससे उसके उंगली कड़ गया आत कड़ गया ऐसे किनोर बला पात्र अहीं महामंतर नेक राजा से कहा थाज़ कोई बात में उंगली कड़ भी गए ना तो कोई टेंशन मत लूजे कहीं ना कहीं भगवान कोच अच्छा ही सोचा होगा बगवान ने कोच अच्छा होगा हम ने बहुत पहले कहानी सुनी तए आज अपके सम्मुक में आई ये तो कह दरें बगवाने कुछ अच्छा ही सोचा होगा है राजा गोड़े पर सवार रत में बेट कर लड़के की सगाई करने चला संबन्द पक्का करने के लिए जब जा रहा है संबन्द पक्का करने के लिए जब पहुच रहा है बीच मारग में जाते जाते आकरमन हो गया भीलों ने आक्रमन कर दिया, बन में रहने वाले बंचरों ने आक्रमन कर दिया, उसको पकड़ दिया, पकड़ा और लिजाकर मारने के लिया तुरुए कि अब कुछ नहीं मिला, यह आखरी का मिला है, इसी की बली चड़ाना है देवी को, इसको इसनान करा ओ, इसनान करा कर इ देवी के सामने लिजाकर राजा को खड़ा करा बली चड़ने वाली थी बली चड़ने वाली ने कहा फ़ले सरीर देख लो कहीं से खंडित तो नहीं है क्योंकि देवी को जो फल चड़ता है वो खंडित नहीं चड़ता इसको खड़ा करा तो इसका शरीर देखा तो उंगली छोड़ दो इसको छोड़ दिया राजापने नगर में पहुचा तो दासी को तो छोड़ दिया महमंत्री से कहा तुने कहा ता भगवान जो करता है सवच्छा करता है अगर उंगली भी कटी है परमात्मा जो कर रहा है सवच्छा कर रहा है अगर उंगली भी कटी है तो उसमें कुछ ना कुछ हमार अच्छा हुआ होगा परमात्मा ने कुछ इस year बगवान क्यों गलत करेगे परमात्मा कभी किसी का अहित नहीं करता हमारे कर्म फिर फिर वही बाता गई इशवर आपको माफ कर सकता पर कर्मा माफ नहीं करेगा मत बुरे करम करबंदे वर ना पचताएगा भगवान की आखों से तू बच नहीं पाएगा तू बच नहीं पाएगा हमारे करम कभी हम को माफ नेगा